Hello friends, welcome to my channel. आज हम साड़ी को जैसे पिको फॉल कैसे करते हैं ये देखते हैं। पहले हमें पिको करना पड़ता है, उसके बाद हमें फॉल लगाना है। तो पहले हमने ये साड़ी जो है वो साड़ी ली है। अभी इसे हमें इस तरह से लेना है। अभी यहाँ पे हमारी एक साइड जो है, जैसे पल्लू जो है, साड़ी का जो पल्लू है, इसे हमने मतलब यानी कि पहले से लेस लगी हुई है और ये इस तरह से है। लेकिन जो दूसरी साइड है इसे हमें देखनी है। तो यहाँ पे हमें एक साइड में इसको पिको करना है, क्योंकि एक साइड में हमारी ये लेस और उसको स्टिच किया है, तो इसलिए हम एक साइड में नहीं करते, दूसरी जो साइड है उसे हमें देखना है। तो यहाँ पे हमारा ये जो साड़ी में ब्लाउज है, जैसे साड़ी में से ब्लाउज जो है उसको पहले निकालना है। तो यहाँ पे हमारा ये पहले ब्लाउज को निकालते हैं। जैसे ब्लाउज जो है, जो साड़ी का ब्लाउज है, जैसे यहाँ पे हमारी ये बॉर्डर है इस तरह से, ये सीधी, ये साड़ी का जो साड़ी में से जो निकला हुआ ब्लाउज है उसे हमें पहले निकालना है और इसे सीधा कट करना है ताकि ये पिको के लिए भी हो जाएगा। इस तरह से हमें इसको सीधा कट करना है, यानी कि ब्लाउज पीस जो है वो भी अलग हो जाएगा और पिको के लिए ये हमें इसकी सीधी कटिंग भी मिलेगी। इस तरह से हमने ये ब्लाउज जो है उसको अलग किया है। इस तरह से हमने ब्लाउज को अलग किया है और यहाँ पे हमने इसको सीधा कट किया है। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसको सीधा कट किया है। अभी यहाँ पे हमें इसको पिको करना है, तो सीधी और उल्टी साइड हमें देखनी है। तो यहाँ पे हमारी जो है ये सीधी साइड है और ये जो है अंदर के साइड में ये हमारी उल्टी साइड है। अब यहाँ पे हमारी ये सिंपल मशीन है। सिंपल मशीन का जो दाब है इसको हमें निकालना है, क्योंकि ये पिको का दाब जो है ये मशीन के साथ मिलता है, तो इसे हमें इसको अटैच करना है। इस तरह से हम इसको अटैच कर लेते हैं। इस तरह से हमने ये पिको का जो दाब है इसको बिठाया है। अब यहाँ पे ये जो किनारी है इसे हमें इस तरह से एक बार फोल्ड करना है, दोबारा थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम इस तरह से रखते हैं। अभी यहाँ पे हमने साड़ी को इस तरह से रखा है। अभी यहाँ पे हमारा ये दाब चेंज करना है। इस तरह से ये जो बटन है इसको हमें चेंज करना है। इस तरह से रखेंगे और यहाँ पे हमें ये साड़ी जो है साड़ी को पिको कर लेते हैं।
साड़ी को इस तरह से इसके बीच में जो है इसे हमें इस तरह से रखना है। यहाँ पे हमें इस तरह से ये पिको करना है। दोनों साइड में हमें इस तरह से ऊपर के साइड में थोड़ा पकड़ना है। हल्के हाथ से इसको थोड़ा थोड़ा ऊपर के साइड में थोड़ा सा खींचना है और हल्के हाथ से इसको भी ऊपर के साइड में इस तरह से रखना है। इस तरह से जो पिको है ये हमारा ये सिंपल मशीन के ऊपर भी है, बहुत ही अच्छा आता है। पूरे पर एक साइड में हमें इसको पिको करना है। ये देखिए आप पूरे एक साइड में इसी तरह से ये घर पे ही बहुत ही अच्छा पिको आता है। या आप इस तरह से घर पे सिंपल मशीन के ऊपर ये पिको आप पूरे साड़ी के ऊपर और यहाँ पे हमें इस तरह से पिको भी करना है और नीचे के साइड में जो फॉल है वो भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको ये पिको कैसे करना है ये मैंने आपको दिखाया है। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.